हमने इससे पिछले मॉड्यूल में Systematic Literature Review के कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया और उसके बेसिकली अप्रोच या स्ट्रक्चर को आप कह लें हमने डिस्कस किया। अब हम देखते हैं कि अगर आप Systematic Literature Review करना चाहें तो किन स्टेप्स को फॉलो करें तो ये काम ठीक तरीके से किया जा सकता है। उनमें जनरली अगर आप कॉन्सेप्चुअली इस फिगर में देखें तो यही नज़र आता है कि आप पहले स्टडीज़ को इकट्ठा करेंगे मुख्तलिफ़ जगह से, जो भी स्टडीज़ आपके रिसर्च टॉपिक के मुतल्लिक जो आपने क्वेश्चंस बना रखे हैं रिसर्च क्वेश्चंस, उनके अराउंड आपने लिटरेचर को इकट्ठा कर लिया और फिर उसको उस प्रोसेस ऑफ Systematic Review से गुजारेंगे। और आउटकम में देखिए आपको नीचे ऑर्गेनाइज तरीके से वो जो ऊपर आपको ट्रायंगल्स नज़र आ रही हैं, बेसिकली ये स्टडीज़ को रिप्रेजेंट किया गया है। मुख्तलिफ़ तरह की स्टडीज़ हैं जो आप जब आप इस प्रोसेस से गुजार देते हैं तो वो एक ऑर्गेनाइज शेप में आपके सामने बन के नज़र आती हैं, जो कि मीनिंगफुल होता है, पढ़ने वाले को समझ आता है। तो ये इसका बुनियादी स्ट्रक्चर है। इसमें से अब मैं अगली स्लाइड में आपको ये जो Systematic Review का प्रोसेस है इसको थोड़ा सा आगे और आगे लेके चलते हैं। अब ये सिस्टमेटिक प्रोसेस के स्टेप्स हैं जो आपने फॉलो करने होंगे। आगाज़ देखिए, डायग्राम में टॉप पे यही लिखा हुआ है कि हम सबसे पहले अपने रिसर्च क्वेश्चंस आइडेंटिफाई करेंगे, क्योंकि जैसे हमने जिक्र किया कि Systematic Review क्वेश्चंस के अराउंड बिल्ड होता है रिसर्च क्वेश्चंस के। और जब भी हमने अपने रिसर्च क्वेश्चंस आइडेंटिफाई कर लिए, उसके बाद अगला स्टेप उसके प्रोटोकॉल्स को डिफाइन करना है कि अब मैंने रिसर्च क्वेश्चन वन से मुतल्लिक जो रिव्यू करना है उसके टॉप मेन टॉपिक और सब टॉपिक्स क्या होंगे। सो आपने हर रिसर्च क्वेश्चन के अगेंस्ट एक प्रोटोकॉल डेवलप किया, जिस स्ट्रक्चर कह लें डेवलप कर लिया जिसमें वो रिव्यू लिखा जाना है, और फिर उसके बाद अगले स्टेप में हम उसके बारे में मटेरियल इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं। अब यहाँ देखें कि मटेरियल को रिप्रेजेंट किया गया मुख्तलिफ शेप से, उसमें ट्रायंगल है, सर्कल है, आपको कुछ स्क्वायर नज़र आ रहे होंगे। ये अगर आप एनोलॉजी के तौर पे समझना चाहें तो यूँ है कि जो मटेरियल आप इकट्ठा करते हैं ना, वो सारे का सारा एग्जैक्टली रेलेवेंट नहीं होता आपके रिसर्च क्वेश्चंस के साथ। उसके कुछ पार्ट्स कभी रेलेवेंट होते हैं, कई दफ़ा अपेरेंटली रेलेवेंट नज़र आता है, लेकिन जब आप उसको पढ़ते हैं तो आपको लगता है कि नहीं, इसका तो कॉन्टेक्स्ट ही डिफरेंट है, ये शायद यूजेबल ना हो। कई दफ़ा वो एज सच यूज़ हो जाता है।
सो, ये जो ट्रायंगुलर शेप्स हैं बेसिकली ये उस मटेरियल को रिप्रेजेंट करती हैं जो उस शक्ल में है जो डायरेक्टली रेलेवेंट है आपके क्वेश्चन से, और बाकी दोनों शेप्स ये ज़ाहिर करती हैं कि ये वो मटेरियल है जो किसी ना किसी एंगल से थोड़ा बहुत रेलेवेंट तो है, लेकिन इसको रीशेप करना पड़ेगा, री राइट करना पड़ेगा, री इंटरप्रेट करना पड़ेगा इस तरीके से कि वो आपके क्वेश्चंस के अंदर जो दरकार इंफॉर्मेशन है उसके साथ फिट इन हो जाए, उस तरीके से इस्तेमाल किया जा सके। सो लिहाजा आप देखिए कि फिर वो सारा मटेरियल एक छलनी सी बनी हुई है टॉप पे एक सर्कल के अंदर, जिसमें से आप गुजारते हैं और उसमें से देखें जो जो चीज़ गुजर रही है वो वही है जो उस शक्ल में आ जाती है जिस शक्ल की रेलेवेंस आपके रिसर्च क्वेश्चन के साथ इस्टेब्लिश्ड है। वो नीचे उस छलनी से नीचे देखें तो आपको सारी वो ट्रायंगुलर शेप की चीज़ें नज़र आ रही हैं। कुछ फ़िल्टर होके जो नहीं मिलती बाहर निकल जाएंगी, कुछ अपनी शेप चेंज कर लेंगी। तो यहाँ पे और फिर उससे अगला स्टेप क्या है कि आप उस सेलेक्टेड इंफॉर्मेशन में से वो डाटा एक्सट्रैक्ट करिए जो आपको आपके रिसर्च क्वेश्चन के हवाले से चाहिए था। फिर अगला स्टेप क्या है कि वो जब आप उसको वो इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर लें तो उसको अपने क्रेडिबिलिटी के क्राइटेरिया पे जज करें। जो क्रेडिबिलिटी का क्राइटेरिया मैं आपसे एक मॉड्यूल में पहले ज़िक्र कर चुका हूँ, जो सेवन पॉइंट्स थे, जिसमें ऑथर की क्रेडिबिलिटी, बायसनेस डिटरमिन करना, पब्लिशर की क्वालिटी, इस तरह की बातें लिखी थी। तो आप उस क्राइटेरिया पे जज करते हैं कि जो स्टडीज़ अब जो फाइंडिंग्स मैं लिख रहा हूँ क्या ये वाकई क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है। तो अगर वो उस छलनी से भी पास हो जाए तो फिर अगला स्टेप है कि अब मुख्तलिफ सोर्सेज की इंफॉर्मेशन को इकट्ठा कर लीजिए। इकट्ठा करने का तरीका सिंथेसिस भी हो सकता है और इकट्ठा करने का तरीका मेटा एनालिसिस भी हो सकता है। आप किसी भी तरीके से उनको एक दूसरे से सिंक करने की कोशिश करें, वो इन्फॉर्मेशन जो आपके वेरिएबल्स के मुतल्लिक है और एक से ज़्यादा स्टडीज़ के ज़रिए से नज़र आ रही है। और फिर सिंथेसाइज करने के बाद उस पर डिस्कशन, उससे कंक्लूड करना, फाइंडिंग्स ड्रॉ करना, किसी नतीजे पे पहुंचना, ये अगला स्टेप है उसको करने का। जब आप इन तमाम स्टेप्स से गुज़रते हैं तो एंड पे जो आउटकम आएगी वो नीचे दोबारा देखिए, वही छोटी छोटी ट्रायंगल्स यानी ये वो रेलेवेंट पेपर्स जो आपने पहले फ़िल्टर किए थे वो अब एक ऑर्गेनाइज्ड कोहेरेंट शक्ल में सिंथेसाइज्ड फॉर्म में आपके पास एक बड़ी ट्रायंगल की सूरत में, एक कंबाइंड ट्रायंगल की सूरत में इकट्ठे कर दिए गए शेप में कि अब आपको वो तमाम इंफॉर्मेशन कोहेरेंट वे में आपके सामने इकट्ठी होके बड़ी पिक्चर पेश करती है।
और ये जो पिक्चर अब बनी है ये फीड करती है इसके बाद आपके मेथडोलॉजी को, आपके टूल सिलेक्शन को, सैम्पलिंग को, एनालिसिस को, रिसर्च के बाकी हिस्सों को। इस इंफॉर्मेशन में से फिर आप अपने बाकी पार्ट ऑफ रिसर्च जो हैं अकॉर्डिंगली उनको फिर आप अलाइन करके इस्तेमाल करते हैं।